आज की हमारी रेसिपी है बूंदी जी हाँ दोस्तो ये बूंदी अगर आप इस ट्रिक से बनाएंगे जो हम इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं तो आपकी बूंदी बहुत ही जादा सॉफ्ट खिली खिली और देखिए दाने दार एकदम फूली फूली बनेगी जी ह इसनेEng को बादानी जादा बूंदी बनाई हो तो अब ज्यादा बेशन का भी यूज कर सकते हैं तो जो इसके अंदर घायते न जो लंगव recognamere repart suburbs बंखेわかल सकता था है मिलाते जाना है और खुब अच्छे से इसको फेट लेना है जितनी अच्छे से आप फेट पाएं जितनी देर तक आप फेट पाएं आपको फेट लेना है उससे क्या होगा हमारी जो पूंदी है बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनेगी और फूलेगी भी तो आपको इसमें सो के लिए रख देंगे तब तक हम अपना तेल वगयरा जो है गरम कर लेते हैं कड़ाई में तो इसके बाद देखिए यह दस मिट हो चुके हैं दस मिट के बाद फिर से इसको हम फेट लेते हैं तो फेटना इसमें बहुत ज्यादा important step है और कुछ नई काम है इस बूंदी बनाने में बहुत ही easily बन जाती है बूंदी का रायता बना सकते हैं बूंदी के लड़ू भी बना सकते हैं तो इस वीडियो में हम आपको सर्फ बूंदी बताना बताएंगे कि आप घर में बूंदी कैसे बनाएं आप बजार से बूंदी लाते हैं फिसको रायता बनाते हैं अलड़ू बनाते हैं घर में easily बहुत सारी कम बेसन में खूप सारी बूंदी बनाकर रख भी सकते हैं श्टोर कर सकते हैं तो देखिए इसकी consistency कुछ इस तरीके की हो जाएगी आप देख सकते हैं पत कद्डुकस अगर के घर में हो कोई भी क Bunu कस चलेगा जिसमें कि छेड देख रह ने आप तो यह जो जो छेड होते हैं इसी में से हमारे जो है बेसन गिरेगा बूंदी बनेगी गोल तो आपकी घर में कोई भी कद्डुकस आप ले सकते हैंजी जो हाथ वाला कद्डुकस रो वहाली कोई चीज हो तो आप वो भी उसकर सकते हैं तो यहां कडाई में आलेडी तेल यहां पे ईगरम होने के लिए लिए तेल अब यह ज्यादा एकड़म गरम नहीं है हलका गरम है अब हम आपको दिखाते हैं बूंदी बनाने का क्या है राज s pet देखिए इस तरीकी से आप एक हाज से कलचुरी पकड़ने हैं दूसरी हाज से आपको एक चमस से यह इस तरह से बेसन का जो गोले गिराना है तेल में और तेल जो है आपको हम बताएं यहां पर हमने बहुत गरम नहीं रखा है और बहुत जादा एकदम थंडा भी नहीं है मतलब हलका सा थंडा है तो यह गड़ जाती है अलग-अलग हो जाती है इस तरीके से आपके अलग हो जाएगी लेकिन क्या है थोड़ी देर बाद हम इसको ऐसे ही छोड़ देते हैं उसके बाद ही हम इसको चलाएंगे कलचुरी से क्योंकि हम पहले चला लेंगे तो कलचुरी में सारे चिपक जाएंग तो ये फरक है अब देखिए हमने तील को कर दिए एकदम जञदा गरम मों आगा अश्टी मारे पहल रेका है अब देखिए कि इस सद्विकिते चुंडा करते लंदी गोसे बंद गरां दी ओडाएगे आप फूल जाएंगे और सिख जाएंगे उसके बाद हम इसको कल्चुरी से चलाएंगे पहले चला लिया कल्चुरी से तो साड़ी ये बिगड़ जाएंगी अब आप देख सकते हैं बूंदी कितनी फूली है इसका राज क्या है तेल जो था गरम था आपकी बार तो फ्रेंड सकते हैं बूंदी कितनी बड़िया बनी है इस तरीके से हम बड़ी वाली कल्चुरी से निकाल लेते हैं सारी बूंदी को और इस बूंदी को आप स्टोर करके रख सकते हैं ऐसे घर में आप बहुत सारी बूंदी बना सकते हैं उसके लड़ू बना सकते हैं परशाद के बूंदी ना हो बजार से खरीदने की जरुवत नहीं है तो फ्रेंट्स देखिए ये सारी बूंदी हमने प्लेट में निकाल ली है आप देख सकते हैं एकदम खिली-खिली बूंदी है और एकदम फूली-फूली सी बूंदी है तो आपको ये डिफ्रेंस याद रखना पड़ के घीजीएगा और ये वीडिओ अच्छा भी लगी तो हमारे चलग को सब्सक्राइब कर सकते हैं जिससे कि हम ऐसे वीडियो लाते रहेंगे और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है आप पता नहीं तो इस वीडियो के दीचे ये सब्सक्राइब मैं बेल आइकन को भ पताईएगा फिर मिलते हैं नेक्ष्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए टेक के लिए टेक और बाई बाई and थैंक्स फोर वाचिंग मैं चर्डल सुमेरो किचेन